Welcome to student, this is Asto और हम डिस्कस कर रहे हैं BA 3rd Semester English subject के बारे में। अभी तक हमने एक से लेकर के पाँच यूनिट तक कंप्लीट कर लिया है। छठी यूनिट चल रही है, इसका भी फर्स्ट पार्ट हमने कंप्लीट कर लिया है और हम यहाँ पर सेकंड पार्ट को कंप्लीट करेंगे, जिसमें आप आ, तेंदुलकर जी, विजय तेंदुलकर जी का वर्क है कन्यादान, उसके बारे में पढ़ेंगे। और इससे पहले जो इसका फर्स्ट पार्ट था मोहन रागेश जी के बारे में आपने पढ़ा। यदि अभी तक आपने उन वीडियोज़ को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसको कंप्लीट कर सकते हैं। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पहला क्वेश्चन है आपका, Vijay Tendulkar was a television writer and journalist who wrote primarily in Hindi. Vijay Tendulkar एक टेलीविजन राइटर थे। टेलीविजन राइटर का मतलब होता है राइटिंग किया करते थे टेलीविजन के लिए, एंड जर्नलिस्ट मतलब न्यूज़पेपर वगैरह में, मैगजीन वगैरह में भी लिखते थे। तो ये बेसिकली किस लैंग्वेज में लिखा करते थे, क्वेश्चन आपका ये है। तो ये मराठी मतलब महाराष्ट्र से जुड़े हुए हैं तो मराठी लैंग्वेज में लिखते थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which play is a creation by Vijay Tendulkar. इनमें से ऐसा कौन सा नाटक है जो विजय तेंदुलकर जी ने लिखा है? तो ये है घासीराम कोतवाल, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, which play is not written by Vijay Tendulkar. इनमें से ऐसा कौन सा नाटक है जो विजय तेंदुलकर जी ने नहीं लिखा है? That is लहरों के राजहंस। बाकी शांतता कोर्ट चालू है, कमला और माझी बहन, ये सब उन्होंने लिखा है। Who is the protagonist of the play Kanyadaan? Kanyadaan एक बेहतरीन स्टोरी है, सुपर हिट स्टोरी है, जिसको मैंने यहाँ पर आपको इसी चैनल पर मिल जाएगी। एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाया हुआ है, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बेहतरीन है और सच में कहानी बहुत बेहतरीन है, ठीक है। वहाँ पे मैंने इसके कैरेक्टर्स और पूरी स्टोरी की समरी को यहाँ पे समझाया हुआ है, उसको आप ज़रूर देख लीजिएगा। एक वीडियो दूसरी मैंने बनाई है नोट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, यदि आपको नोट्स बनाना है तो वहाँ पे मिल जाएगा और आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी, ठीक है। तो इसमें पूछा गया है कन्यादान नाटक के अंदर मेन कैरेक्टर कौन है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है आपका नाथ देवालिकर। अगला क्वेश्चन है, Jyoti and Jayaprakash are Nath Devalikar. Jyoti और जयप्रकाश नाथ देवालिकर के क्या है? इसका राइट आंसर है डिसेंडेंट्स। डिसेंडेंट्स का मतलब होता है बच्चे, ये इसके बच्चे हैं, एक लड़का है एक लड़की है। अगला क्वेश्चन है, Nath Devalikar philosophy is based on. Nath Devalikar की फिलोसफी किसके ऊपर है? इसका राइट आंसर है डेमोक्रेसी, ठीक है। ये एक मैं और बता दूं आपको कि महात्मा गांधी जी से बहुत ज़्यादा प्रभावित है, है ना। तो ये बहुत ही सिंपल, जेंटल, नॉन वायलेंस और समानता, भाईचारा, इन चीज़ों में बिलीव करते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, Nath Devalikar is a progressive person who hates. Nath Devalikar एक प्रोग्रेसिव सोच के आदमी हैं जो नफरत करते हैं कास्टिज्म से, जाति बिरादरी से इनका बहुत ही मतलब नफरत वाला सीन है। अगला क्वेश्चन है आपका, in the play Kanyadaan Jyoti expresses her desire to marry Arun Athawale who is a. नाटक कन्यादान में ज्योति जो कि नाथ देवालीकर की लड़की है, वो एक अरुण अठावले नाम का लड़का है, उससे शादी करना चाहती है, है ना। ये कौन है? इसका राइट आंसर है दलित। ये एक एससी कैटेगरी का है और ये जो लड़की है ज्योति, ये एक मतलब आप वीआईपी टाइप है, क्योंकि इनके जो पिताजी वो एमएलए हैं। एमएलए की लड़की दलित से, एससी वाले से शादी करना चाहती है। तो कुछ ऐसी सी कहानी है, बहुत ही बेहतरीन कहानी है, आप इसको सच में सस्पेंस है इसमें, तो उसको आप देखिएगा ज़रूर। यहाँ पर बस एक्सप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि टाइम आप यहाँ पे एमसीक्यू के लिए आए तो एमसीक्यू ठीक है। Kanyadaan explores the texture of modernity and social change in India through. Kanyadaan एक ऐसा नाटक है जो टेक्सचर ऑफ मॉडर्निटी, मॉडर्निटी जो आधुनिकता है इसको भी इंडिकेट करता है, सोशल चेंज और जो सामाजिक परिवर्तन है भारत के अंदर इसको भी शो करता है। तो किस तरीके से? क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर है मैरिज। मैरिज के तरीके से कि एक जाति बिरादरी वाली जो चीज़ है उसको ख़त्म करके हम आधुनिक भारत का निर्माण कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे इसका साइड इफेक्ट दिखाया गया है इस नाटक के अंदर, इसलिए मैं आपको बोलता हूँ बहुत अच्छी स्टोरी है। Devalikar dreams of changing caste ridden society with his daughter Jyoti as a. Nath Devalikar जो ज्योति के पिताजी हैं वो कास्टिज्म वाली सिस्टम को बदलना चाहते हैं और सोसाइटी के सामने एक एग्जाम्पल रखना चाहते हैं अपनी लड़की की शादी खुद दलित के साथ करवा करके। तो इसका राइट आंसर है आपका सोल्जर। वो ज्योति को इस आंदोलन का सोल्जर बनाना चाहते हैं कि ये कहते हैं ना कि तुम जाति बिरादरी में विश्वास नहीं करते तो तुमने ऐसा क्या कर दिया। तो इसने नाथ देवालीकर ने अपनी लड़की को ही एक सिपाही के तरीके से आगे बढ़ा करके इसी की शादी खुद दलित से करवाई ताकि दूसरे लोग इससे इंस्पायर हो सके, और खुद भी एक एमएलए था। ठीक है, तो जब एमएलए ऐसा कर सकता है तो नॉर्मल लोग क्यों नहीं कर सकते। अगला क्वेश्चन है आपका, at the end of act one, जब पहला एक्ट हो जाता है in the play Kanyadaan, it becomes a confrontation of. पहले एक्ट की जो पहला पार्ट है इसका कन्यादान का, उसमें दिक्कत पड़ जाती है, एक प्रॉब्लम आ जाती है किस चीज़ को लेकर के। तो इसका राइट आंसर है आपका टू कल्चर्स। दो अलग-अलग कल्चर्स हैं, एक वीआईपी लोगों की, एक दलित लोगों की, उनके बीच में क्लैश आ जाता है। Who is the wife of Nath Devalikar in the play, इसमें नाथ देवालीकर की पत्नी कौन है? इसका राइट आंसर है आपका सेवा। ये अपने आप में एक सोशलिस्ट औरत है, ये भी समाज सुधारक टाइप है। हु क्राइज आउट दस, इस प्रकार से कौन कहता है I feel so proud of you, मुझे तुम पर गर्व है।
I the training I gave you has not been in vain, जो ट्रेनिंग तुमने दी वो बेकार नहीं जाएगी। इस बात को कौन कहता है? इसका राइट आंसर है नाथ देवालिकर, है ना। मतलब अपने बच्चों से बात कर रहा है, अपनी लड़की से बात कर रहे हैं कि जो ट्रेनिंग मैंने तुमको दी, क्योंकि गांधी जी से इंस्पायर थे, कास्टिज्म होना नहीं चाहिए, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सब भाई भाई, है ना, तो वो वाली चीज़ होनी चाहिए। और जाति बिरादरी कोई ऊपर वाला सीन ऐसा है नहीं, ना कोई ब्राह्मण है, ना कोई क्षत्रिय है, ना कोई शूद्र है, तो सब इंसान है, तो इंसान इंसान के साथ शादी कर सकता है। तो कुछ ऐसी सी फिलोसफी यहाँ पे बच्चों को पढ़ाई गई है, लेकिन इस फिलोसफी को पढ़ाने से बच्चों की ज़िंदगी किस प्रकार से बर्बाद हुई वो यहाँ पे दिखाया गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है आपका, who identifies the character of Nath Devalikar with himself. इनमें से ऐसा कौन सा कैरेक्टर है जो नाथ देवालिकर के साथ अपना कैरेक्टर मतलब अपनी पर्सनैलिटी को मैच करता है? तो इसमें आपका कैरेक्टर है विजय तेंदुलकर, जो इसके खुद राइटर हैं, वो नाथ देवालिकर जैसे हैं, मतलब वो एक गांधीवादी टाइप के आदमी है, सॉफ्ट हार्टेड पर्सन है। Jyoti demands straight answer from his father for delivering such a. Jyoti जो है अपने पिताजी से एक स्पीच दिलवाना चाहती है, एक भाषण दिलवाना चाहती है। किस प्रकार का स्पीच दिलवाना चाहती है? तो इसका राइट आंसर है आपका हाइपोक्रिटिकल स्पीच, है ना। हाइपोक्रिटिकल का मतलब होता है एक, एक पाखंडी ढोंगी, मतलब आदमी जिस ऐसी बात कहता है जिसका उसको जमीर स्वीकार ना करता हो, है ना। तो एक ऐसा स्पीच ज्योति अपने पिताजी से दिलवाना चाहती है जो ज्योति के पिताजी खुद स्वीकार नहीं करते। Kanyadaan is about the wrong philosophy of an influence ineffectual dreamer and is deeply. तो कन्यादान एक ऐसी कहानी है जिसमें रॉन्ग फिलोसफी, एक गलत विचारधारा को इंडिकेट किया गया है। And ineffectual dreamer and is deeply. Ineffectual dreamer का मतलब होता है एक ऐसा सपना जो जिसका रियलिटी से कोई खास संबंध है नहीं, है ना। तो कई बार सपने ऐसे देख लेते हैं जो रियलिटी में उतना इफेक्टिव नहीं दिखाई देते जितना कि सोचने पर लगते हैं कि वो इफेक्टिव होंगे, है ना। तो ये डीपली किससे रिलेटेड है? तो इसका राइट आंसर है आपका पेसिमिस्टिक प्ले। ये अपने आप में एक ऐसा नाटक है जो कि पेसिमिस्टिक है। पेसिमिस्टिक का मतलब होता है निराशावादी। तो कुछ ऐसे नाटक, कुछ ऐसी कहानियां हैं जिनको पढ़ करके आप मोटिवेट नहीं होते बल्कि डिमोटिवेट होते हो, ठीक है। तो ये कहानी कुछ ऐसी सी है, लेकिन अच्छी कहानी है क्योंकि ज़िंदगी में डिमोटिवेट होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मान के चलो कि आप कुछ गलत करने जा रहे हो, उसके लिए और मोटिवेट हो रहे हो, तो बेहतर है आप डिमोटिवेट हो जाएं। तो ये कहानी बहुत बेहतरीन है। Which play is written by Vijay Tendulkar, इनमें से ऐसा कौन सा नाटक है जो विजय तेंदुलकर जी ने लिखा है? तो इसमें से आपका राइट आंसर है सभी, शांतता कोर्ट चालू है, the vultures और सखाराम बिंदर।
Who is known as the angry young man in Marathi theatre? Marathi theatre के अंदर एंग्री यंग मैन किसको माना जाता है? तो ये है विजय तेंदुलकर जी। अगला क्वेश्चन है which of the dramatic companies toured Bombay? तो इनमें कौन सी ऐसी ड्रामेटिक कंपनी है जो बॉम्बे टूर करने के लिए आई थी? इसका राइट आंसर है आपका D, the Lewis dramatic company, the Fair Law company, Novalis और बॉयज कंपनी। ये सारी बॉम्बे टूर करने के लिए आई थी। ये नाटक कंपनी है सारी की सारी। अगला क्वेश्चन है who in the play Kanyadaan is projected from the beginning as a strong fellow both in body and mind? इनमें से ऐसा कौन सा कैरेक्टर है जो शुरू से ही बॉडी और माइंड, शरीर और दिमाग से काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिखाया गया है? तो इसका राइट आंसर है आपका अरुण अठावले। ठीक है, अरुण अठावले वही दलित लड़का है, ठीक है, जिससे ज्योति की शादी होती है। The dramatist neatly divides the drama Kanyadaan into, ये पूरा ड्रामा कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है? इसका राइट आंसर है टू एक्ट्स, दो part. But today I have broken the caste barrier in the real sense, who says to whom? इनमें से एक स्टेटमेंट आता है कि आज सच में मैंने जाति बिरादरी वाला जो बैरियर था इसको तोड़ दिया था, तोड़ दिया है। ये बात किसने कही? ये नाथ देवालीकर ने सेवा से कही। सेवा कौन है? इसकी पत्नी। और ये बात कब कही थी? जब नाथ देवालीकर ने अपनी शादी, अपनी लड़की की शादी अरुण जो एक दलित था उससे करवा दी थी। तो उसने कहा था कि मैंने अपनी फिलोसफी को रियलिटी में कन्वर्ट करके दिखा दिया। तो ये उसके लिए एक जीत थी। लेकिन बाद में ज्योति की क्या बुरी स्थिति हुई, क्योंकि अरुण अठावले एक अनपढ़ आदमी था, दारूची था। उस दारूची से शादी की सिर्फ इसलिए ताकि जाति बिरादरी का गैप खत्म हो जाए, और उस दारूची आदमी ने एक पढ़ी लिखी लड़की की ज़िंदगी किस प्रकार से बर्बाद की, वो इस कहानी में आप देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट किसी वीडियो में और अगले सेमेस्टर में। Thank you very much, take care, God bless you. उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको अच्छा लगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। God bless you, take care.